हेलो स्टूडेंट्स, तो बच्चों आज की इस वीडियो में सेल्फ असेसमेंट नंबर टू हम करने वाले हैं Oswal applied mathematics की बुक से। तो इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें कहता है minus five mod four, minus five mod four minus यह आ जाएगा यहाँ से माइनस थ्री मॉड फोर। अब इसमें आप इसको अलग अलग भी कर सकते हो, माइनस फाइव मॉड फोर का पहले आप रिमाइंडर फाइंड करो, माइनस थ्री मॉड फोर का रिमाइंडर फाइंड करो, या फिर आप पहले दोनों को इकट्ठा कर लो। इधर से माइनस फाइव बनेगा, इधर से माइनस माइनस प्लस थ्री बनेगा, माइनस फाइव प्लस थ्री यानी आ जाएगा minus two, minus two mod four. अब आपको माइनस टू से डिवाइड करना है फोर को। अब क्योंकि ये नेगेटिव है तो क्वोशेंट भी आपका नेगेटिव में जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो नंबर आना चाहिए इससे छोटा आना चाहिए। अब इसमें से इसको आप माइनस करोगे तो आपके पास टू रिमाइंडर बचेगा, तो आंसर आ जाएगा two mod four. Second question पे चलते हैं। यहाँ पर कहता है आपसे fourteen mod eight, fourteen mod eight minus fifteen mod eight. यहाँ पर भी आप ऐसे ही करो, fourteen minus fifteen minus one आ गया। अब माइनस वन को अगर आप एट से डिवाइड करोगे इसी तरीके से तो आपके पास रिमाइंडर बचेगा सेवन, तो seven mod eight. Question number third, third में कहता है what is the time hundred hour after seven A M, यानी सुबह सात बजे के ठीक, अ, हंड्रेड आवर्स के बाद कितना टाइम होगा। अब यहाँ पर क्योंकि आपको time A M P M में कंसिडर करना है, जब ए एम पी एम में टाइम कंसिडर करना होता है तो आपको मॉड ट्वेंटी फोर फाइंड करना चाहिए। जब यहाँ पर हम ए एम पी एम की बात नहीं करेंगे, सिर्फ seven o'clock two o'clock, तो इसका मतलब वहाँ पर आप मॉड ट्वेल्व निकालेंगे। बस ये डिफरेंस ध्यान रखना। अब यहाँ पर आपने करा हंड्रेड मॉड ट्वेंटी फोर, तो इसकी इक्विवेलेंट वैल्यू देखते हैं भाई कितनी आती है। और ट्वेंटी फोर से अगर हम इसको डिवाइड करेंगे, ट्वेंटी फोर फोर से नाइन्टी सिक्स होता है, रिमाइंडर बच रहा है फोर, यानी ये फोर आवर्स के बराबर है। तो अगर हम सुबह सात बजे, ए, सात बजे की बात कर रहे हैं कि सात बजे से ठीक हंड्रेड आवर्स के बाद कितना टाइम होगा, तो सेवन में आप फोर प्लस करोगे यानी टाइम आ जाएगा आपका इलेवन ए एम। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ में देखते हैं, इसमें कहता है speed of a boat in standing water is nine kilometre per hour. जो स्टैंडिंग वाटर यानी स्टिल वाटर है उसमें बोट की स्पीड आपको दे रखी है नाइन किलोमीटर पर आवर, तो यानी एक्स हो गया आपके पास nine kilometre per hour. Speed of stream यानी जो फ्लो की स्पीड है इसको हम वाई से कंसिडर करते हैं, one point five kilometre per hour. A man row to a place at a distance of one zero five kilometre and comes back to the starting point. एक आदमी एक सौ पाँच किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करता है, फिर वहाँ से वापस आता है। तो ये आने और जाने का जो टोटल टाइम है ये आपको फाइंड करना है। तो डिस्टेंस आपको दिया है वन जीरो फाइव, तो जब आने और जाने का टोटल टाइम दिया होता है या टोटल टाइम आपको निकालना होता है तो डिस्टेंस का फार्मूला हम यहाँ पर यूज़ करेंगे, ये टी इंटू में x square minus y square divided by two x. अब डी की जगह आपके पास वन जीरो फाइव है, टाइम आपको निकालना है, नाइन का स्क्वायर एटी वन, इसका स्क्वायर आ जाएगा two point two five divided by two into में नाइन। अब यहाँ पर इसमें से आप इसको माइनस कर लो, माइनस करके आपके पास आएगा seventy eight point seven five divided by nine to ज़ा एटीन। इसका डेसिमल आप हटाओगे हंड्रेड हो जाएगा। अब ट्वेंटी फाइव से इसको काटेंगे फोर पे, ट्वेंटी फाइव से इसको काटेंगे तो आ जाएगा थ्री वन फाइव। इसको यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई करके लाओ, divided by three one five equals to T. तो यहाँ से आप टी की वैल्यू निकालेंगे तो क्या आएगी आपके पास, देखिए फिफ्टीन से हम इसको काटते हैं, फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी, फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन सेवन ज़ा सेवन से ये पे कट जाएगा, थ्री पे एक कैंसिल हो गया, तो टी की वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी फोर आवर्स। यानी ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर वो वन जीरो फाइव किलोमीटर का जो डिस्टेंस है उसको आने और जाने में टोटल टाइम इतना लगेगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में कहता है the number of all possible matrices of order three by three with each entry zero और वन। आपको थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स है, जैसे ये थ्री बाई थ्री मैट्रिक्स का मतलब हो गया उसके, उसके अंदर टोटल नाइन एलिमेंट हो गए। अब यहाँ पर कह रहा है कि हर एक एंट्री जो है या तो ज़ीरो हो सकती है या वन हो सकती है, मतलब आप ज़ीरो रख सकते हो या वन रख सकते हो। तो इस तरह की कितनी मैट्रिसेस हम बना सकते हैं। जब हम पहले प्लेस की बात करेंगे यहाँ पर हम कितने नंबर रख सकते हैं, या तो ज़ीरो रख सकते हैं या वन रख सकते हैं। तो हमारे पास ऑप्शन आएंगे यहाँ पर टू। अगला जब यहाँ पर आप प्लेस लोगे तो फिर आपके पास टू ऑप्शन आएंगे, फिर यहाँ भी टू ऑप्शन होंगे, तो टोटल मिलाकर टू टू कितनी बार आ रहा है, नाइन टाइम्स आ रहा है। तो टू रेस टू पावर सीधा आप नाइन कर दो, तो टोटल मिलाकर फाइव वन टू, यानी इतनी मैट्रिसेस आप बना सकते हो जिसमें एंट्री या तो ज़ीरो होगी या फिर वन होगी। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं। सिक्स में कहता है कि जो एक्स मैट्रिक्स है उसका ऑर्डर है टू बाई एन, एक्स का ऑर्डर है टू बाई एन, वाई का ऑर्डर है थ्री बाई के, जेड का ऑर्डर है टू बाई पी और डब्लू का ऑर्डर है एन बाई थ्री, डब्लू का ऑर्डर एन बाई थ्री और पी का ऑर्डर है पी बाई के। तो ये आपको ऑर्डर दे रखे हैं मैट्रिसेस के। कहता है the restriction on N K and P so that P Y plus में W Y will be defined. अगर पी वाई और डब्ल्यू वाई डिफाइन होंगे तो क्या यहाँ पर रेस्ट्रिक्शंस होंगी। तो पहले हम बात करते हैं पी वाई की। तो पी का ऑर्डर आप देख रहे हो, पी का ऑर्डर कितना है आपके पास पी के, वाई का ऑर्डर कितना है आपके पास थ्री के। अब ये दोनों जब मल्टीप्लाई होंगे तो मल्टीप्लाई करने के बाद जो मैट्रिक्स आ रही है, सपोज हम मान लेते हैं वो मैट्रिक्स ए है, ठीक है। अब ये ए मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या होगा और क्या ये दोनों मल्टीप्लाई कब होंगे, कैसे होंगे। जब भी मल्टीप्लाई करते हैं मैट्रिक्स को तो ये वाली जो कॉलम है और यहाँ पर रो ये आपस में इक्वल होनी चाहिए, तो यानी के की वैल्यू थ्री होनी चाहिए। एक कंक्लूजन तो ये हमारा आ गया। और जो मैट्रिक्स आपके पास आएगी उसका ऑर्डर क्या होता है, यहाँ से रो और यहाँ से कॉलम, यानी ए का ऑर्डर आएगा पी बाई के।
अब इसके साथ आपको ऐड करना है डब्ल्यू वाई। डब्ल्यू का ऑर्डर आपके पास एन बाई थ्री है, वाई का ऑर्डर थ्री बाई के है। तो यहाँ तो ये सेम है दोनों, लेकिन जब मल्टीप्लाई करने के बाद जो मैट्रिक्स आएगी, सपोज हम मान लेते हैं बी, तो उसका ऑर्डर होगा एन बाई के। अब आपको ए को और बी को दोनों को ऐड करना है। किसी भी दो मैट्रिक्स को हम ऐड तभी कर सकते हैं जब दोनों के जो ऑर्डर है वो सेम हो। तो ऑर्डर सेम होने के लिए क्या होना चाहिए, यहाँ पर पी के है, यहाँ पर एन के है, तो के तो आपस में इक्वल है, लेकिन जो नंबर ऑफ रो है दोनों की डिफरेंट है, यानी पी और एन दोनों आपस में इक्वल होने चाहिए, तब जाके ये डिफाइन होगा। तो हमारे पास दो कंक्लूजन आ रहे हैं, के इक्वल्स टू थ्री और पी इक्वल्स टू एन। अब देखो आपके पास यहाँ पर कौन कौन से ऑप्शन अवेलेबल हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा के इक्वल्स टू थ्री और P equals to N. Next question पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। इसमें आपको एक मैट्रिसेस दी हुई है, उसका डिटर्मिनेंट है ये डेल्टा। तो ये आपके पास A one, A two, A three, B one, B two, B three and D one, D two, D three. आपको वैल्यू फाइंड करनी है किसकी, ए थ्री इंटू में M one three, B three into में एम टू थ्री। यहाँ पर जो आपको इसके अंदर पी डी एफ है, इसके अंदर थोड़ा सा मिस्टेक दे रखी है, इसको ठीक कर लेना आप लोग। प्लस में D three M three three, इसकी वैल्यू आपको फाइंड करनी है। अब यहाँ पर जो वैल्यू आपको फाइंड करनी है, ये देखो कि भाई ये वाला एलिमेंट कौन सा है, ए थ्री, ए थ्री कौन सा एलिमेंट है, A three first row third column का एलिमेंट है और उसी का माइनर मल्टीप्लाई हो रहा है। ये सेकंड रो थर्ड कॉलम है, उसका माइनर मल्टीप्लाई हो रहा है। ये थर्ड रो और थर्ड कॉलम है, उसका माइनर यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रहा है। अब इस तरह की प्रॉपर्टी हमने को फैक्टर्स में तो पढ़ी थी कि किसी भी को फैक्टर के को फैक्टर के जो एलिमेंट्स होते हैं उनको अगर हम उसी रो के एलिमेंट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आंसर जो आता है वो डिटरमिनेंट के बराबर आता है। अगर किसी और रो के साथ करेंगे या किसी और कॉलम के साथ करेंगे तो आंसर जीरो आता है, लेकिन यहाँ तो ये माइनर दे रहा है, को फैक्टर नहीं दे रहा। तो यहाँ से एक चीज़ हमें पता होगी कि जो को फैक्टर होता है यानी ए वन थ्री, उसकी वैल्यू माइनर के बराबर होती है, लेकिन जब आप इसकी बात करोगे ए टू थ्री तो इसकी वैल्यू होती है माइनस टू, जो माइनस टू थ्री के बराबर, मतलब यहाँ पर नेगेटिव साइन आता है क्योंकि इसका साइन हम चेंज करते हैं। और जो थर्ड रो थर्ड कॉलम का को फैक्टर आता है वो इसके माइनर के बराबर ही होता है। तो यानी यहाँ पर अगर हम इसको ऐसे लिख दें, एम की जगह मैं यहाँ को फैक्टर लिख दूँ, यहाँ से माइनस ख़त्म हो जाएगा, ये आ जाएगा। अब यहाँ पर जो एलिमेंट है उन्हीं के को फैक्टर मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो जो आंसर है आपका वो डिटर्मिनेंट के इक्वल ही आएगा। जो एलिमेंट है उसी के ही को फैक्टर अवेलेबल है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर एट में कहता है derivative of x square with respect to x cube. X square का डेरिवेटिव करना है किसके रिस्पेक्ट में, एक्स क्यूब के रिस्पेक्ट में करना है। तो हम ऐसे केसेस में क्या करते हैं, हम इसको तो वाई मान लेते हैं और इसको जेड मान लेते हैं।
यानी हमें इसका डेरिवेटिव करना है इसके रिस्पेक्ट में, यानी हमें यहाँ पर क्या फाइंड करना है, d y by d z find करना है। तो ये पैरामेट्रिक फंक्शन बन गया आपका। यहाँ पर डेरिवेटिव करो विद रिस्पेक्ट टू एक्स, क्योंकि एक्स से दोनों कनेक्ट हो रहे हैं। तो d y by d x आप निकालेंगे तो ये आएगा आपके पास टू एक्स, और d z by d x निकालेंगे तो ये आएगा आपके पास थ्री एक्स स्क्वायर। हमें फाइंड क्या करना है, हमें इसका डेरिवेटिव करना है इसके रिस्पेक्ट में, यानी d y by d z हमें फाइंड करना है। तो d y by d z निकालने के लिए इसको हम ऊपर लिखेंगे और इसको नीचे लिखेंगे। इसको हमने सॉल्व किया तो आंसर आ गया टू अपॉन में थ्री एक्स। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में देखते हैं, कहता था third derivative of the following function. Function आपको एक दिया हुआ है, इसका थर्ड डेरिवेटिव आपको फाइंड करना है। तो एफ एक्स है हमारे पास फाइव एक्स स्क्वायर इंटू में एक्स प्लस फोर्टी सेवन। तो इसको अगर हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो हम प्रोडक्ट रूल लगाने से बच जाएंगे। तो यहाँ पर आ जाएगा फाइव एक्स क्यूब प्लस में फाइव इंटू में फोर्टी सेवन करेंगे तो फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी प्लस थ्री यानी ट्वेंटी थ्री। ठीक है, अब यहाँ पर डायरेक्ट डेरिवेटिव हो जाएगा, आपको प्रोडक्ट रूल नहीं लगाना पड़ेगा। तो फर्स्ट डेरिवेटिव करते हैं, तो इसका डेरिवेटिव करेंगे फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, तो फिफ्टीन एक्स स्क्वायर। इसका डेरिवेटिव करेंगे तो आ जाएगा आपके पास फोर सेवेंटी एक्स। अब इसका सेकंड डेरिवेटिव करते हैं तो सेकंड डेरिवेटिव में आपके पास ये आ गया थर्टी एक्स प्लस में फोर सेवेंटी। फिर अगर आप थर्ड डेरिवेटिव करते हैं तो आपके पास आएगा सिर्फ थर्टी। अब ऑप्शन में थर्टी कहीं पर भी नहीं है, जो सी ऑप्शन है उसमें थर्टी एक्स है, तो वो हमारा आंसर नहीं होगा, हमारा आंसर आएगा इसमें none of these. Question number ten, ten में कहता है आपको x equals to t square and y equals to t cube, find करना है आपको d two y d x square. तो पहले तो यहाँ पैरामेट्रिक फंक्शन है, x भी टी से कनेक्ट है, y भी टी से कनेक्ट है, तो पहले हम डिफ्रेंशिएट करेंगे इसको विद रिस्पेक्ट टू टी। तो d x by d t की वैल्यू आ गई यहाँ से टू टी, और d y by d t की वैल्यू आ गई थ्री टी स्क्वायर। अब फाइंड करते हैं पहले यहाँ से d y by d x. अब d y by d x find करना है तो d y by d t को ऊपर रखो पहले थ्री टी स्क्वायर, और इधर से आ जाएगा टू टी, इससे ही कैंसिल, तो ये आ जाएगा थ्री बाई टू टी। अब हमें यहाँ पर सेकंड डेरिवेटिव फाइंड करना है, यानी इसका डेरिवेटिव करना है। अब अब इसका डेरिवेटिव करना है तो हम यहाँ पर डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स। तो यहाँ पर हमने इसका सेकंड डेरिवेटिव किया d two y d x square, यहाँ पर आ जाएगा थ्री बाई टू तो कांस्टेंट है, टी का डेरिवेटिव करेंगे तो आएगा d t by d x. अब d t by d x की वैल्यू यहाँ पर आपके पास है टू टी, उसको रेसिप्रोकल करेंगे तो वन अपॉन टू टी आ जाएगा, यानी थ्री अपॉन में टू इंटू में वन अपॉन टू टी, तो आंसर बन गया आपके पास थ्री अपॉन में फोर टी।
क्वेश्चन नंबर 11, डिटर्मिनेंट आपको यहाँ पर दिया हुआ है टू एक्स इंटू में five, eight x is equals to six minus two seven three. अब यहाँ पर ये डिटर्मिनेंट का सिंबल है, मैट्रिक्स का सिंबल नहीं है। आप डायरेक्टली ऐसे मत कर देना एक्स की वैल्यू थ्री आ गई, ऐसे नहीं करना। यहाँ से भी एक्स की वैल्यू थ्री आ गई, यहाँ से भी एक्स की वैल्यू थ्री आ गई तो थ्री आंसर, ऐसे नहीं करना। डिटर्मिनेंट है तो इसको डिटर्मिनेंट के पहले नंबर निकालो। टू एक्स स्क्वायर आया यहाँ से, एट फाइव ज़ा फोर्टी, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, प्लस सेवन टू ज़ा फोर्टीन। इसको आप उधर लेके जाओ, एटीन और fourteen thirty two, thirty two plus में सेवेंटी यानी फोर्टी यानी सेवेंटी टू, तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू आ गई थर्टी सिक्स और एक्स की वैल्यू आ जाएगी प्लस माइनस सिक्स। दोनों वैल्यू लेनी है क्योंकि यहाँ पर आप स्क्वायर रूट कर रहे हो। तो इसमें ऑप्शन बन गया आपका सी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ट्वेल्थ में आपको रूट एक्स दिया हुआ है, रूट वाई दिया हुआ है, रूट एक्स प्लस में root y is equals to one. इसका डेरिवेटिव करना है at one by four, one by four. तो यहाँ पर पहले हमने इसका डेरिवेटिव किया one by two root x, root y का derivative one by root y. अब वाई का भी डेरिवेटिव करेंगे तो d y by d x is equals to constant का डेरिवेटिव ज़ीरो। यहाँ से वन बाई टू आप कॉमन निकाल दो और साथ में ये वाली टर्म को उधर भी शिफ्ट कर दो, तो इधर रह गया one by root y d y by d x equals to minus one by root x. इसको आप उधर शिफ्ट करो, d y by d x की वैल्यू आ गई माइनस रूट वाई अपॉन में एक्स, दोनों रूट के अंदर है, दोनों को इकट्ठा कर दो। अब इसने एक्स वाई दोनों की वैल्यू वन बाई फोर दी हुई है, तो दोनों की वैल्यू जब आप यहाँ वन बाई फोर पुट करोगे तो आंसर आ जाएगा आपके पास माइनस वन। ये वन का स्क्वायर रूट करेंगे वन आ जाएगा और फिर बाहर माइनस साइन है तो माइनस वन आ गया। थर्टींथ क्वेश्चन में एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स वाई प्लस में y square equals to hundred. यहाँ भी आपको डेरिवेटिव फाइंड करना है, d y by d x find करना है। तो यहाँ डेरिवेटिव किया एक्स स्क्वायर का टू एक्स, यहाँ पर प्रोडक्ट रूल लगाओ, एक्स का derivative one, y as it is, x as it is, y का derivative d y by d x plus में वाई स्क्वायर का आ गया टू वाई इंटू में d y by d x. Constant है उधर तो कांस्टेंट का डेरिवेटिव जीरो। अब जो d y by d x वाली टर्म्स है उसको इधर रखो, बाकी सबको उधर शिफ्ट कर दो। इन दोनों के अंदर d y by d x है तो d y by d x common निकालेंगे, यहाँ से आ जाएगा एक्स प्लस में टू वाई, इन दोनों को इधर ले जाओ minus two x minus y, इसको यहाँ नीचे लाएंगे हम तो d y by d x की वैल्यू माइनस कॉमन निकाल देते हैं, टू एक्स प्लस में y divided by x plus में टू वाई। तो हमारे पास ये ऑप्शन बनता है यहाँ पर option number B, minus two x plus y divided by x plus two y. Fourteen question देखते हैं, y equals to log Y equals to log one minus x square one plus x square, then find d y by d x. अब d y by d x अगर आप ऐसे फाइंड करोगे तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, क्योंकि पहले आपको लॉग का डेरिवेटिव करना पड़ेगा, फिर यहाँ क्वोशेंट रूल लगाना पड़ेगा। तो इससे बेटर रहेगा कि हम यहाँ पर लॉग की प्रॉपर्टी यूज़ कर लें। कौन सी प्रॉपर्टी? अगर लॉग में इस तरह से टर्म आती है पी बाई क्यू, तो हम ऐसे अलग अलग कर सकते हैं log p minus log q, दोनों को हम अलग अलग कर सकते हैं। तो ऐसे यहाँ पर इसको अलग अलग करते हैं, पहले log one minus x square minus log one plus x square. अब आप डेरिवेटिव करोगे तो आप बड़े इजीली डेरिवेटिव आपका हो जाएगा। पहले लॉग का डेरिवेटिव करेंगे one upon one minus x square. अब क्योंकि यहाँ पर x नहीं है, जब भी x के अलावा कुछ भी होगा तो आपको डेरिवेटिव करना है, चेन रूल प्रॉपर लगाना है। तो वन का तो जीरो हो जाएगा, माइनस एक्स स्क्वायर का करेंगे आ जाएगा माइनस टू एक्स। ऐसे यहाँ पर करो one upon one plus x square और एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एक्स। तो ऊपर से माइनस टू एक्स कॉमन निकल रहा है, निकाल दो, बचा क्या यहाँ से वन माइनस एक्स स्क्वायर, ये प्लस में बचेगा one plus x square. LCM लेते हैं अब इसका, सिंप्लीफाई करते हैं, इधर आ जाएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर, इधर आ जाएगा वन माइनस एक्स स्क्वायर। इससे ये कैंसिल, वन वन टू हो गया, टू को इससे मल्टीप्लाई करोगे आ जाएगा माइनस फोर एक्स अपॉन में, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे <coughs> वन माइनस एक्स की पावर फोर। तो इसमें जो आंसर है हमारा ये ऑप्शन बनेगा हमारा बी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं। फिफ्टीन में कहता है the probability that a student is not a swimmer, जो स्टूडेंट है वो स्विमर नहीं है, इस बात की प्रोबेबिलिटी है वन बाय फाइव। तो यानी स्विमर है, इसकी प्रोबेबिलिटी होगी फोर बाय फाइव। तो यहाँ पर जो पी है उसको आप लेके चलो, क्योंकि आपको जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन में आगे देखो कि आपको निकालना क्या है। आगे कहता है then the probability that out of five student four are swimmer, swimmer की प्रोबेबिलिटी निकालनी है, तो स्विमर को हम सक्सेस ले लेते हैं। यहाँ पर नॉट ए स्विमर आपको दे रखा है, यानी जो आपको यहाँ दिया हुआ है वो एक तरह से क्यू हो गया। तो यहाँ से आप पी निकालोगे तो फोर बाय फाइव। अब पांच आपके पास स्टूडेंट हैं, उसमें से फोर आर स्विमर, चार स्विमर है, यानी एन की वैल्यू तो होगी फाइव। आपको फाइंड करना है पी एक्स इक्वल्स टू फोर, तो ये आ जाएगा five C four, four by five की पावर फोर और वन बाय फाइव की पावर वन। अब ऑप्शन में आपको पहला ही ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर five C four, four by five की power five and one by five. तो यही आपका आंसर आ जाएगा। सॉल्व आगे करना नहीं क्योंकि आंसर इतना ही छोड़ा हुआ है। सिक्सटीन में कहता है in a box containing hundred bulbs ten are defective. अब दस डिफेक्टिव बल्ब है। अब यहाँ भी देखो कि प्रोबेबिलिटी किसकी फाइंड करनी है, डिफेक्टिव या नॉन डिफेक्टिव। आगे आप लास्ट में देखोगे कहता है नन इज डिफेक्टिव, मतलब डिफेक्टिव की प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है। तो जो डिफेक्टिव बल्ब है वो यहाँ पर सक्सेस है, टेन बल्ब डिफेक्टिव है आउट ऑफ हंड्रेड, यानी पी तो हो गया वन बाई टेन और क्यू हो जाएगा नाइन बाई टेन। कितने बल्ब का सैंपल लेना है आपको, पांच बल्ब का सैंपल लेना है, तो एन हो गया फाइव। नन इज डिफेक्टिव मतलब कोई भी डिफेक्टिव नहीं है, दैट मीन्स एक्स की वैल्यू है यहाँ पर जीरो।
तो ये क्या बनेगा, five C zero, one by ten की पावर ज़ीरो, नाइन बाई टेन की पावर फाइव। ये भी वन हो जाएगा, ये भी वन हो जाएगा, यानी आंसर आएगा नाइन बाई टेन की पावर फाइव। ऑप्शन में देखो है कि नहीं है, तो सी ऑप्शन आपका आ गया। सेवनटीन क्वेश्चन देखते हैं। पी एक्स आपको दिया हुआ है यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट एट और एक्स की वैल्यू दे रखी है three, then find the value of E X. तो ई एक्स निकालने के लिए क्या करते हैं, पी एक्स को उसके एक्स से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो ई एक्स आ गया आपके पास ज़ीरो पॉइंट एट इंटू में थ्री यानी two point four. Eighteenth, the mean of numbers obtained on throwing a die having written one on three faces, two two faces and five on one face. तो डाइस के जो छः फेस होते हैं उन छः में से तीन फेस के ऊपर तो वन लिखा हुआ है। ऐसा नहीं है कि इसके अंदर one two three four five six normal dice है, वो नहीं है। तीन फेस है जिस पर वन लिखा हुआ है, दो फेस है जिस पर टू लिखा हुआ है और एक फेस है जिस पर फाइव लिखा हुआ है। तो अब आपको इसका आ, क्या बताना है, मीन बताना है। अब मीन बताने के लिए पहले आपको उसका डिस्ट्रीब्यूशन फाइंड करना पड़ेगा। तो डिस्ट्रीब्यूशन फाइंड करते हैं, उसके लिए टेबल बना लेते हैं। तो हमारे पास यहाँ पर x की जो वैल्यू है वो क्या है कि जो डाइस के ऊपर जो नंबर है वो x की वैल्यू है। अब डाइस पर एक तो वन लिखा हुआ है, टू लिखा हुआ है और फाइव लिखा हुआ है। अब इनकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी, टोटल मिलाकर आपके पास छः फेस होते हैं और डाइस पर जो वन लिखा हुआ है वो तीन फेस पे लिखा हुआ है, तो इसकी प्रोबेबिलिटी बनेगी थ्री बाई सिक्स। टू लिखा हुआ है दो फेस पर, तो इसकी प्रोबेबिलिटी बनेगी टू बाई सिक्स। फाइव लिखा हुआ है वन फेस पर, तो इसकी प्रोबेबिलिटी बनेगी वन बाई सिक्स। अब यहाँ से आप ई एक्स निकालेंगे तो एक्स को उसके पी एक्स से मल्टीप्लाई करना है, one into three by six, three by six हो गया, टू इंटू में टू बाई सिक्स यानी four by six, five into में वन बाई सिक्स यानी five by six, five plus four nine, nine और three twelve, twelve by six that means two आपका आंसर आ गया। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन इसमें से पूछ रहा है आपसे which one is not a requirement of a binomial distribution. Binomial distribution में इसमें से किसकी रिक्वायरमेंट नहीं होती। पहला पार्ट क्या कहता है, there are two outcome for each trial. Binomial के अंदर स्पेशलिटी होती है, या तो सक्सेस आता है या फेलियर होता है, यानी वो तो उसमें होना चाहिए। तो पहला ऑप्शन आपका नहीं होगा। There is a fix number of trial, number of trial उसमें फिक्स होते हैं, ऐसा नहीं होता कि आप करते रहो करते रहो ट्रायल करते रहो, तो वो बाइनोमियल का केस नहीं है, तो यानी ये भी इसमें ऑप्शन नहीं होगा। The outcome must be dependent on each other, या आउटकम डिपेंडेंट नहीं होने चाहिए, आउटकम इंडिपेंडेंट होने चाहिए। दैट मीन्स हर बार जो प्रोबेबिलिटी आप निकालोगे ना उसकी सक्सेस की प्रोबेबिलिटी वो सेम रहनी चाहिए, इंडिपेंडेंट रहनी चाहिए, किसी और के डिपेंड ऊपर डिपेंड नहीं है कि भाई पहले ये आउटकम हो गया तो प्रोबेबिलिटी चेंज हो जाएगी। तो आपका ऑप्शन सी आएगा यहाँ पर, ये बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर कंडीशन नहीं होती। चौथी कंडीशन उसमें होती है कि सक्सेस जो होती है हर एक ट्रायल के लिए सेम रहती है, चेंज नहीं होती। तो इसमें ऑप्शन बनेगा आपका सी नाइनटीन में।
ट्वेंटियथ में 8 कॉइन आर टॉस टुगेदर, 8 कॉइन को आपने इकट्ठे टॉस किया, then the probability of getting exactly 3 head, तो 3 हेड आने की जो प्रोबेबिलिटी है वो आपकी कितनी है। अब कॉइन को जब आपने 8 बार टॉस किया तो एन की वैल्यू तो 8 हो गई। जब भी कॉइन आप टॉस करते हो तो पी और क्यू हमेशा 1/2 ही रहते हैं। अब हेड आने की जो प्रोबेबिलिटी है कितनी चाहिए उसे एग्जैक्टली 3, यानी P X equals to 3 find करना है। तो ये हो जाएगा eight C three, one by two की पावर 3 और वन बाई टू की पावर 5, यानी इसको आप सॉल्व करोगे, पूरा सॉल्व करना है नहीं करना है, हाँ जी पूरा सॉल्व करना पड़ेगा। एट सी थ्री को सॉल्व करोगे तो eight factorial, eight minus three five factorial, three factorial, यहाँ से आ जाएगा वन बाई टू की पावर 8। तो 8 फैक्टोरियल को आप सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा आपके पास 8 7 6 5, 5 फैक्टोरियल कैंसिल होगा, 3 फैक्टोरियल आपका बनेगा 3 इंटू में 2, और ये बन जाएगा 1 अपॉन में कितना बनेगा 128, नहीं 256। तो ये तो इससे कैंसिल हो जाएगा, ये इससे कैंसिल हो जाएगा, 8 से ये कैंसिल हो जाएगा, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, एट टू ज़ा सिक्सटीन, तो आंसर आएगा आपका सेवन अपॉन थर्टी टू। तो इस तरह होगा क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 21 देखो, 21 के अंदर आपको दिया हुआ है कि पी जीरो पी टू के बराबर है। 21 के अंदर पी जीरो पी टू के बराबर है। In the Poisson distribution find the value of mean. Mean मतलब लैम्डा की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। तो पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन में फार्मूला होता है E raise to power minus lambda, lambda raise to power R, R मतलब ये हो गया डिवाइडेड बाय आर फैक्टोरियल। यहाँ भी फार्मूला ये रहेगा, बस यहाँ पर ये चेंज हो गया, ये तो कैंसिल हो जाएगा। लैम्डा की पावर 0 1 होती है तो ये भी 1 हो जाएगा, ये 2 इधर आएगा तो 2 इक्वल्स टू में लैम्डा स्क्वायर, तो लैम्डा की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर स्क्वायर रूट ऑफ 2, तो ए ऑप्शन आपका आ जाएगा। Question number 22, a flash light has 8 batteries out of which 3 are bad dead. आपके पास एक फ्लैश लाइट के अंदर 8 बैटरी है जिसमें से 3 बैटरी डेड है। If 2 batteries are selected without replacement and tested, the probability that both are dead. तो आपको दोनों आपकी जो बैटरी है दोनों की दोनों डेड होंगी, इस चीज़ की आपको प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है। अब यहाँ पर आपको ये दिया हुआ है विदाउट रिप्लेसमेंट, यानी आपने जो बैटरी एक बार सेलेक्ट कर ली उसको आप वापस रिप्लेस नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो अब यहाँ पर जब आपने पहली बैटरी निकाली, ठीक, आपके पास जो प्रोबेबिलिटी है यानी जो आपकी बैटरी है, 3 बैटरी डेड है और 8 बैटरी ठीक है, ठीक है। तो पी आ गया आपके पास dead number of dead battery डेड बैटरी है थ्री और जो गुड बैटरी है वो आपके पास हो गई एट, सॉरी टोटल है एट, तो गुड बैटरी होगी आपके पास फाइव। अब विदाउट रिप्लेसमेंट निकालना है, दोनों की दोनों डेड हैं, तो probability of two both dead. तो आपने जब पहली डेड बैटरी निकाली तो डेड बैटरी की प्रोबेबिलिटी आपकी बनेगी थ्री बाई एट। अब आपने यहाँ पर इसको रिप्लेस नहीं करा है, आपने उसको वापस नहीं डाला है, वापस नहीं डाला तो इसका मतलब अब एक बैटरी आपकी अब कम हो गई। अब एक कम होगी तो अगली बैटरी जब निकालोगे डेड वाली तो डेड बैटरी एक कम हो गई और टोटल में से भी एक कम हो गई। अब इसको आप सॉल्व करो तो आंसर आ जाएगा थ्री अपॉन में ट्वेंटी एट। तो इसमें ऑप्शन बनेगा आपका डी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, तो ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन है, उसके अंदर आपको ये दिया हुआ है पी वन इक्वल्स टू, यहाँ पर भी थोड़ा करेक्शन करेंगे आप, पी वन के P one equals to lambda यहाँ पर नहीं आएगा, P one equals to P five आएगा। In the Poisson distribution find the value of mean, तो मीन की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। तो पी वन की वैल्यू पी फाइव के बराबर है, तो जैसे आपने ये किया था उसी तरीके से e raise to power minus lambda, lambda की power one divided by one factorial, e की पावर माइनस लैम्डा, लैम्डा की power five divided by five factorial, ये कैंसिल हो जाएगा, एक लैम्डा कैंसिल हो जाएगा। फाइव फैक्टोरियल की वैल्यू आप निकालोगे तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी सिक्स ज़ा वन ट्वेंटी, तो आपके पास लैम्डा की पावर फोर की वैल्यू आएगी वन ट्वेंटी। यानी जो लैम्डा की पावर फोर आपको अभी देखना है कि भाई लैम्डा की पावर, लैम्डा की वैल्यू जो होगी वन ट्वेंटी बराबर कब होती है, तो वो आप टेबल से आप देखोगे तो इसकी वैल्यू आपको मिलेगी forty three point eighty one, इसके अप्रोक्सीमेट वैल्यू मिलेगी, तो लैम्डा की वैल्यू आएगी फोर थ्री पॉइंट एट वन। उसके बाद नेक्स्ट ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आप देखोगे, ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन में the index number is always expressed in percentage, index number हमेशा परसेंटेज में एक्सप्रेस किए जाते हैं, यानी ऑप्शन बनेगा इसमें A. Twenty fifth, which index number is called an ideal index number, कौन से इंडेक्स नंबर को हम आइडियल बोलते हैं, फिशर को बोलते हैं आइडियल, तो इसमें ऑप्शन आ गया आपका C. Twenty six, in Paasche price index number weight is considered as, Paasche के अंदर जो वेट है हम कौन सा लेते हैं, जो करंट ईयर है उसका वेट लेते हैं, तो इसमें ऑप्शन बनेगा आपका बी, ठीक है, quality in quantity in current year. Twenty seven, Fisher Price index number is the, तो फिशर प्राइस इंडेक्स नंबर है वो होता है arithmetic mean of Laspeyres and Paasche, तो लेस्पियर्स और पाशे इंडेक्स नंबर का अर्थमेटिक मीन, यानी इसमें ऑप्शन बनेगा आपका ए।
क्वेश्चन नंबर 28 कहता है x equals to x belongs to integer, then the equivalence class of x with respect to mod m is given as. जो इक्विवेलेंस क्लास है आपकी वो यहाँ पर ऐसे लिखी हुई है, इक्विवेलेंस क्लास के लिए सिंबल है is equals to a belongs to Z such that a congruent to x mod n। तो इक्विवेलेंस क्लास है उसको इस तरीके से एक्सप्रेस किया जाता है। हाँ ये ठीक है कि हमको उसको इसी तरीके से एक्सप्रेस करते हैं कि ए जो है यहाँ पर इंटीजर को बिलोंग करता है और ए माइनस एक्स जो भी आएगा वो मॉड एन यानी एन से वो डिविजिबल होगा। अगर आप इक्विवेलेंस क्लास वाली बात करोगे तो, तो ये ऑप्शन आपका ठीक है, यानी इसमें आंसर आएगा आपका ट्रू, ए ऑप्शन बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर 29, इसमें कहता है the value of five raise to power six mod four, five की पावर सिक्स मॉड फोर इसकी वैल्यू आपको फाइंड करनी है। तो इसकी वैल्यू फाइंड करने के लिए आप यहाँ पर देखो कि पहले फाइव की पावर ऐसी लो छोटी जिससे आप डिवाइड करो फोर से। अगर, अगर मैं फाइव को डिवाइड करूँगा तो मेरे पास रिमाइंडर बचेगा वन। तो कोशिश हमेशा ऐसी करनी है जब पावर वाले क्वेश्चन है कि आपका रिमाइंडर वन या माइनस वन आ जाए। अगर वन या माइनस वन नहीं आ सकता तो टू लाने की कोशिश करो, मतलब जितना छोटे से छोटा रिमाइंडर हो सकता है उतना लाने की कोशिश करो। अब यहाँ पर फाइव की पावर आपको सिक्स चाहिए, तो इधर मैं फाइव की पावर अगर सिक्स करूँगा तो इधर भी वन की पावर सिक्स करनी पड़ेगी, लेकिन फ़र्क क्या पड़ेगा, वन की पावर तो कितनी भी कर लो वन ही रहेगा, तो हमारा जो आंसर आ जाएगा वन मॉड फोर, यानी जो रिमाइंडर है आपका वो वन आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी कहता है A is a symmetric matrix and n belongs to natural number then A raise to power n. अगर ए एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, सिमेट्रिक होती है जिसका ट्रांसपोज करेंगे तो उसके बराबर ही रहेगा। अब उसमें आप कैसे भी मैट्रिक्स ले लो, अगर टू बाई टू ले लो, थ्री बाई थ्री ले लो, थ्री बाई फोर ले लो, कितनी भी पावर कर लो, वो हमेशा सिमेट्रिक ही रहेगी। तो इसमें जो ऑप्शन बनेगा आपका वो ए ऑप्शन आ जाएगा थर्टीएथ क्वेश्चन में कि आंसर आपका सिमेट्रिक ही रहेगा। अगर एक मैट्रिक्स सिमेट्रिक है तो उसकी पावर आप कितनी भी कर लो, टू थ्री फोर फाइव, वो सिमेट्रिक ही रहेगी। क्वेश्चन नंबर थर्टी फर्स्ट देखते हैं, which one of the following is not true about the matrix. एक मैट्रिक्स आपको दी गई है, इसमें से आपको चार ऑप्शन से बताना है कि कौन सा इसके बारे में ट्रू नहीं है। तो पहले कहते हैं यहाँ पर one zero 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 five. तो ऑप्शन में आपको दिया है पहले स्केलर। स्केलर के अंदर सारे एलिमेंट आपके डायगोनल वाले सेम होने चाहिए, तो हमारा पहला ही ऑप्शन बन जाएगा यहाँ पर ए, क्योंकि ये स्केलर मैट्रिक्स नहीं है। जो ट्रू नहीं है वो बताना है। बाकी के ऑप्शन क्या थे आपके पास? बाकी के ऑप्शन देखो, डायगोनल, डायगोनल मैट्रिक्स के अंदर डायगोनल वाले एलिमेंट को छोड़कर बाकी सब जीरो होना चाहिए। तो यहाँ पर ये भी जीरो है, यहाँ भी जीरो है, तो डायगोनल ये बन गई है। डायगोनल में एक एलिमेंट जीरो हो सकता है, दो भी जीरो हो सकते हैं, तीनों नहीं होने चाहिए।
Upper triangular matrix, upper triangular matrix में यहाँ पर जो ऊपर डायगोनल के ऊपर वाला एलिमेंट है ये आपके पास, सॉरी इसके नीचे वाला एलिमेंट ये जीरो होने चाहिए, वो भी बन रहा है। लोअर ट्रायंगुलर भी ये बन रही है, ये वाला एलिमेंट यहाँ पर जीरो है, तो सिर्फ स्केलर ये मैट्रिक्स नहीं है, तो यानी ऑप्शन हमारा बन गया ए। थर्टी टू, यहाँ कहता है if A is a square matrix of order three such that adjoint of A equals to sixteen, determinant of adjoint of A equals to sixteen. अब डिटरमिनेंट ऑफ एडजॉइंट ए का, ए का फार्मूला ये होता है, ऑर्डर जो भी होगा उसमें से एक पावर कम करनी है। ऑर्डर हमें दिया हुआ है थ्री, तो थ्री माइनस वन करेंगे टू आ गया, तो यानी डिटरमिनेंट ऑफ ए की वैल्यू निकालेंगे तो प्लस माइनस फोर आ जाएगी। Thirty three, the function given by f x equals to three x plus seventeen. अब ऑप्शन में कहता है कि strictly increasing, strictly decreasing, monotonically increasing, monotonically decreasing. तो फंक्शन यहाँ पर आपका एफ डैश एक्स निकालो, उससे पता लगेगा। इसका डेरिवेटिव करेंगे थ्री। अब थ्री जो है वो हमेशा ग्रेटर देन जीरो रहेगा, आप कुछ भी एक्स की वैल्यू डाल लो, थ्री पे कुछ फ़र्क पड़ेगा नहीं। इसका मतलब फंक्शन आपका स्ट्रिक्टली इंक्रीज करेगा, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग ऑन are, यानी कोई भी रियल नंबर होगा ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग ही रहेगा। थर्टी फोर्थ में कहता था logarithm of function strictly increasing on, जो लॉगरिथम फंक्शन होता है यानी लॉग एक्स, इसका आप डेरिवेटिव करोगे तो फंक्शन आएगा वन बाय एक्स, इसका डेरिवेटिव। अब डेरिवेटिव में यहाँ एक्स की जगह अगर आप पॉजिटिव वैल्यू रखते हो तो आंसर इसका हमेशा पॉजिटिव ही रहेगा, जीरो आप रख नहीं सकते हो, और जीरो से कम रखोगे तो नेगेटिव वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ पर ये पूछ रहा है स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग ये कहाँ पर होगा, तो जीरो से लेकर इन्फिनिटी में कोई भी वैल्यू रखोगे फंक्शन आपका स्ट्रिक्टली इंक्रीज ही करेगा। थर्टी फिफ्थ में देखो, the maximum profit that a company can make if the profit function is given by this. Profit function आपको दिया हुआ है फोर्टी वन प्लस में seventy two x minus eighteen x square. तो ये मैक्सिमम कहाँ पर होगा ये पता लगाने के लिए पहले हम डेरिवेटिव करते हैं, वहाँ से क्रिटिकल पॉइंट निकालेंगे। डेरिवेटिव करा आपके पास आ गया सेवेंटी टू, इधर से आ गया थर्टी सिक्स एक्स, इसको पुट करो ज़ीरो, इसको ज़ीरो पुट करोगे तो आपको एक्स की वैल्यू मिलेगी यहाँ से टू। तो ये आपका क्रिटिकल पॉइंट आ गया, इसी पर आपकी वैल्यू मैक्सिमम होनी है या मिनिमम, जो भी क्वेश्चन के अंदर दे रखा होगा आपको चेक करने की ज़रूरत नहीं है अगर ए की वैल्यू आई है। अब वो मैक्सिमम प्रॉफिट होगा क्या, इस वैल्यू को आप यहाँ प्रॉफिट फंक्शन में पुट कर दो, फोर्टी वन प्लस में सेवेंटी टू इंटू में टू, एटीन इंटू में टू का स्क्वायर। तो सेवेंटी टू इंटू में टू करोगे आप वन फोर्टी फोर, ये आ जाएगा four, eighteen four the seventy two, one forty four में सेवेंटी टू माइनस करोगे सेवेंटी टू ही बचेगा, सेवेंटी टू में इसको प्लस करोगे तो ये आ जाएगा आपके पास वन वन थ्री, यानी ये आपका प्रॉफिट फंक्शन मैक्सिमम यहाँ पर होगा। थर्टी सिक्स, इसमें कहता है the function g x equals to log x does not have maxima और मिनिमा। जी एक्स फंक्शन है लॉग एक्स, ठीक है ना, ना तो ये मैक्सिमम होगी इसकी वैल्यू, ना मिनिमम होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि जब आप इसका डेरिवेटिव करोगे तो इसका डेरिवेटिव करोगे आएगा वन बाई एक्स। अब जब आप इसको वन बाई एक्स को, क्योंकि क्रिटिकल पॉइंट निकालने के लिए आपको इसको ज़ीरो पुट करना पड़ेगा और ये वैल्यू एग्जिस्ट ही नहीं करती। तो जब इसका क्रिटिकल पॉइंट कहीं पर निकलेगा ही नहीं, इसका मतलब ना तो ये मैक्सिमम होगा ना ये मिनिमम होगा, यानी ये स्टेटमेंट आपकी ट्रू है। थर्टी सेवन्थ क्वेश्चन, ये आपके सिलेबस में नहीं है, ये प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन है, इसमें इंटीग्रेशन का यूज़ करना है, तो इस क्वेश्चन को आप स्किप कर सकते हो। तो हम क्वेश्चन नंबर सीधा थर्टी एट पर चलते हैं। The mean of the number obtained on throwing a dice having written one on three faces, two on two faces and five on the one face. ये क्वेश्चन आई थिंक रिपीट हो रहा है, ये क्वेश्चन पीछे हमने किया था क्वेश्चन नंबर, हम्म, क्वेश्चन नंबर एटीन। तो ये क्वेश्चन यहाँ पर रिपीट हो रहा है, इसका आंसर टू आया था, तो अब यहाँ पर भी टू ही लिख देते हैं हम, दोबारा करने की ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर देखो थर्टी नाइन, थर्टी नाइन में कहता है in a binomial distribution if P Q N are the probability of success, failure and number of trial respectively then the variance. Variance का फार्मूला होता है एन पी क्यू, तो ये आपका आंसर आ जाएगा N P Q. Question number forty, the area under a standard normal curve, जो स्टैंडर्ड नॉर्मल कर्व जो हम बनाते हैं, ठीक है, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर, उसका जो एरिया होता है वो कितना होता है, उसका एरिया वन के बराबर होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, और फोर्टी वन के अंदर आपको कहता स्टेटमेंट वन, दो आपको स्टेटमेंट दे रखी है, आपको ये बताना है कि कौन सी यहाँ पर ट्रू है, दोनों ट्रू है या एक ट्रू है या कोई भी नहीं है। तो स्टेटमेंट वन जो है उसमें कहता है जब price index number measure the relative changes in price of a commodity between two period, price can be either retail और द होलसेल। अगर प्राइस है रिटेल में हो होलसेल में हो, उसमें जो, अ, पीरियड जो टाइम है उस टाइम के अकॉर्डिंग उसमें चेंज क्या आता है, ये प्राइस इंडेक्स नंबर होता है। तो ये स्टेटमेंट आपकी ठीक है। स्टेटमेंट टू में कहता है quantity index number consider to measure change in the physical quantity of goods produce. इसमें क्वांटिटी में कितना चेंज हो रहा है ये हम बताता है क्वांटिटी इंडेक्स नंबर। तो ये भी आपके स्टेटमेंट ठीक है, यानी बोथ आर ट्रू। तो इसमें जो सी ऑप्शन है आपका वो आ जाएगा बोथ आर ट्रू। फिर फोर्टी टू में फिर से आपको स्टेटमेंट दी हुई है, स्टेटमेंट वन, इसमें कहता है composite price index where the price of item in the composite are weighted by the relative importance is known as the weighted aggregative price index. जो weighted aggregative price index number होता है ये वो इंडेक्स नंबर होता है जिसके अंदर आपको वेट भी दिया होता है साथ में, ठीक है, और तो ये स्टेटमेंट भी आपकी ट्रू है। स्टेटमेंट टू में कहता है index number work as the economic barometer. Index number से आप इकोनॉमिक बैरोमीटर की तरह भी काम करता है, इकोनॉमी के बारे में भी आप इसमें आइडिया लगा सकते हो। तो यहाँ भी दोनों स्टेटमेंट आपकी ट्रू हो रही है, बोथ आर ट्रू। 43 में सॉल्यूशन सेट आपसे पूछ रहा है, तो आपको एक नंबर लाइन दे रखी है, उस नंबर लाइन में यहाँ पर आपको दिया हुआ है 5, इधर आपको डार्क शेड कर रखा है, तो डार्क शेड कर रखा है तो इसका मतलब यहाँ पर जो x होगा वो किसको बिलोंग करेगा, 5 से लेकर इन्फिनिटी तक। राइट हैंड साइड का 5 को आपको कंसिडर नहीं करना क्योंकि 5 के अंदर जो यहाँ नॉट लगा हुआ है वो फिल नहीं कर रखा है, ब्लैंक छोड़ रखा है, तो उसको कंसिडर नहीं करना है। फोर्टी फोर्थ क्वेश्चन पे देखते हैं। इसमें कहता है कि mod of x plus two less than equals to nine, less than equals to nine, mod of x plus two. तो यहाँ पर जो मॉड फंक्शन होता है उस मॉड फंक्शन को आप कैसे लिखते हो, अगर आपको ये लेस देन इक्वल्स टू 9 दिया हुआ है तो मतलब इसकी जो x प्लस टू की वैल्यू है वो इसके बीच में लाई करती है। यहाँ से 2 को आप माइनस करोगे तो 2 को माइनस करेंगे तो इधर माइनस इलेवन आ जाएगा और इधर माइनस सेवन, माइनस टू करेंगे तो सेवन आ जाएगा, यानी x की जो वैल्यू है माइनस इलेवन से लेकर सेवन तक कंसिडर करेंगे विथ क्लोज इंटरवल, क्योंकि इसमें दोनों को कंसिडर करना है, इलेवन को भी करना है और सेवन को भी करना है, तो क्लोज इंटरवल लगाना ये ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर 45, 45 में कहता है if the probability that an individual suffer a bad reaction from injection of a given serum is 0.001, ये आपको पी दिया हुआ है यहाँ पर 0.001, then the probability that out of 2000 individual, n आपको दिया हुआ है 2000, exactly 3 will suffer from a bad reaction. तो पहले यहाँ से आप लैम्डा निकालेंगे, लैम्डा होता है एन इंटू में पी, इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो लैम्डा की वैल्यू आ गई 2। अब आपको प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है कि तीन लोग जो हैं इससे सफ़र कर रहे हैं, तो P x equals to three आपको फाइंड करना है, यानी जो फार्मूला यहाँ पॉइजन का लगाओगे e raise to power minus lambda, lambda की power r divided by r factorial. E की पावर माइनस टू की वैल्यू आपको दी हुई है zero point one three five three, two की पावर थ्री हो गया एट, थ्री फैक्टोरियल का मतलब हो गया सिक्स, और इस सबको आप सिंप्लीफाई करोगे तो सिंप्लीफाई करके आपका आंसर आ जाएगा zero point one eight zero four. Forty six question देखते हैं, इसमें आपको अभी केस स्टडी दी हुई है। इस केस स्टडी में कहता है shopkeeper has 3 varieties of pen A B C, Meenu purchase 1 pen of each variety for a total of rupees twenty one. ठीक, कॉस्ट तीनों की दे रखी है, एक्स वाई जेड अब मान ले रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। अब हर एक पेन अलग अलग वैरायटी का आप खरीदते हो और टोटल आपको 21 रुपीज़ देने हैं, तो पहली इक्वेशन बनेगी आपकी x plus y plus z equals to twenty one.
दूसरी इक्वेशन में क्या बनेगा, अगर आप Jeevan purchase four pen of A यानी four x, three pen of B three y plus two pen of C यानी टू जेड इक्वल्स टू, अब टोटल आपका बनेगा यहाँ पर सिक्सटी। उसके बाद जो तीसरा है यहाँ पर शिखा, शिखा ने छः पेन खरीदे तो सिक्स एक्स हो गया। और उसके बाद दो पेन वैरायटी बी के तो टू वाई, और तीन पेन वैरायटी सी के यानी three z equals to seventy. तो ये आपकी इक्वेशन बनेगी। इसमें आपका ऑप्शन बन गया ए, जिसमें आपके पास तीनों इक्वेशन ये दे रखी है। फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन में कहता है the given system of equation can be written as A x equals to then find determinant of A. A का डिटर्मिनेंट आपको फाइंड करना है। डिटर्मिनेंट फाइंड करेंगे तो आ गया one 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 four three two six two three. इसका डिटर्मिनेंट फाइंड करो, वन इंटू में नाइन माइनस फोर फाइव, फिर माइनस वन लेंगे, इसको इसको छोड़ते हैं, ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व ज़ीरो, प्लस में वन, इसको इसको छोड़ते हैं, eight minus eighteen minus ten, यहाँ से माइनस टेन आएगा, यहाँ से प्लस फाइव, यानी डिटर्मिनेंट आ गया माइनस फाइव। अब फोर्टी एट, फोर्टी नाइन और फिफ्टी में ए बी सी की कॉस्ट निकालनी है, तो उसके लिए आपको इसको सॉल्व करना है। डिटर्मिनेंट हमने निकाल लिया है, हम को फैक्टर पहले निकालेंगे फोर्टी एट और फोर्टी नाइन और फिफ्टियथ क्वेश्चन करने के लिए। तो उसके लिए पहले डिटर्मिनेंट तो आपके पास आ गया, एडजॉइंट निकालो। एडजॉइंट हम कैसे निकालते हैं, मैं सीधा यहाँ पर एडजॉइंट लिख देता हूँ। फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम का को फैक्टर निकालेंगे तो वो आएगा आपके पास फाइव, ठीक है, वो आएगा आपके पास फाइव, तो यहाँ पर हमने लिख देंगे फाइव। इसका जब आप निकालोगे तो आ रहा है ज़ीरो, तो इसका ट्रांसपोज करना होता है एडजॉइंट निकालने के लिए, हम डायरेक्टली निकाल देते हैं यहाँ पर। जितना टाइम आप अपने एमसीक्यूज में बचा सकते हो उतना आपको बचाने की कोशिश करनी है। इसका माइनस टेन आ रहा है तो यहाँ पर माइनस टेन आ गया। अब इसका निकालेंगे आप तो इसको और इसको छोड़ेंगे, यहाँ से थ्री माइनस टू वन आ गया। अब ये वाला एलिमेंट है, इसके साइन चेंज करने होते हैं। जब भी आप इसको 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 सॉल्व करोगे तो इनके आपके कोफैक्टर के साइन आपको चेंज करने, ध्यान रखना। इसका निकाल दिया हमने, इसका निकालोगे, इसको इसको छोड़ेंगे यहाँ से three minus six minus three आ गया। फिर आप इसका निकालो, इसको और इसको छोड़ेंगे, two minus six minus four, तो ये आ जाएगा प्लस फोर। अब यहाँ सिक्स का निकालो, इसको इसको छोड़ेंगे यहाँ से two minus three minus one, फिर इसका निकालते इसको और इसको छोड़ेंगे, two minus four minus two plus two बन जाएगा, इसको इसको छोड़ते हैं three minus four minus one, ये बन गया एडजॉइंट ऑफ ए। अब एडजॉइंट निकालने के बाद आपको इनवर्स फाइंड करना पड़ेगा। इनवर्स कैसे फाइंड करेंगे? इनवर्स का फार्मूला होता है एडजॉइंट को अगर आप डिटरमिनेंट से डिवाइड कर दो तो यानी minus one by five into में एडजॉइंट ऑफ ए।
ये आपके पास आ गया इनवर्स। अब एक्स वाई जेड की वैल्यू आपको निकालनी है तो उसके लिए क्या करेंगे हम, एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालने के लिए आप ए इनवर्स को बी से करेंगे मल्टीप्लाई। ए इनवर्स हमारे पास ये है ही, इसको मल्टीप्लाई करेंगे बी से। बी क्या बनेगा आपके पास, 21, 60 और 70। इसको आप सॉल्व करेंगे, जैसे मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन कर दें, 5 को हमने इससे मल्टीप्लाई करेंगे 105, यहाँ से आ जाएगा 60, यहाँ से आ जाएगा 70, तो माइनस वन थर्टी और 105, तो आपके पास आएगा माइनस ट्वेंटी फाइव। यहाँ से इसको सॉल्व किया ज़ीरो हो जाएगा, माइनस वन एटी और ये हो जाएगा 40, तो 180 में से 40 माइनस करोगे माइनस फोर्टी, इधर से करोगे माइनस टू वन ज़ीरो, इधर से टू फोर्टी यानी 30 रह गया, 30 और 70 ये भी आ जाएगा आपके पास माइनस फोर्टी। अब यहाँ माइनस फाइव से आप डिवाइड करोगे तो आपके पास यहाँ पर आएगा 5, यहाँ पर आएगा 8, यहाँ पर आएगा 8, यानी जो 48 क्वेश्चन है उसका आंसर बनेगा आपका ये, ये 48 का आंसर बन जाएगा, ये 49 का आंसर बनेगा और ये आपका 50th का आंसर बनेगा। तो इस तरह से ये sample paper भी हम फिनिश कर सकते हैं। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा कि क्वेश्चंस आपको किस तरीके से करने हैं, कैसे आपको अपनी स्पीड भी इंक्रीज़ करनी है, अपनी स्पीड पर भी साथ साथ वर्क करें। क्वेश्चन तो सारे करने ही करने हैं, लेकिन स्पीड पर भी वर्क करें। कई बार ऐसा ना हो जाता है एग्जाम में कि आपको क्वेश्चन तो सारे आते हैं, स्पीड की वजह से आप अपने क्वेश्चंस को छोड़ छोड़ देते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी ना हो, इसके लिए जितना हो सकता है उतना प्रैक्टिस करें। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.